देश हित की बात मातृभूमि न्यूज के साथ।
सरकार की हठधर्मिता की भेंट चढ़ी एक महिला पैरा टीचर। बाईसवें दिन भी मंत्री भाया के आवास पर धरना जारी। बारह। अखिल राजस्थान मदरसा पैरा टीचर्स, शिक्षाकर्मी, राजीव गांधी पैरा टीचर्स आदि का बाईसवें दिन भी मंत्री प्रमोद जैन भाया के आवास पर धरना जारी रहा। प्रेस प्रवक्ता मोहम्मद आबिद देशवाली ने बताया कि आज कोटा की मदरसा पैरा टीचर नाजनीन इस नाकारा निकम्मी सरकार को जगाते जगाते खुद शहीद हो गई। पंद्रह दिन पहले कोटा धरने पर तबीयत बिगड़ी और ऐसी बिगड़ी कि आज बहन हम सबको छोड़कर चली गई। लेकिन इस सरकार को कोई फर्क नहीं पड़ा। पता नहीं ये सरकार और कितनों की जान लेगी। रामचरण मीणा को बनाया बारान कांग्रेस जिलाध्यक्ष। पूर्व जिला प्रमुख रहे हैं रामचरण मीणा और मंत्री प्रमोद जैन भाया के विधानसभा क्षेत्र से आते हैं। क्रिकेट प्रतियोगिता का हुआ उद्घाटन। प्रथम पुरस्कार इक्कीस हजार रुपये, द्वितीय पुरस्कार ग्यारह हजार रुपये। छबड़ा गणेशपुरा गांव में क्रिकेट टूर्नामेंट का उद्घाटन मोखमपुरा के सरपंच रामकल्याण गुर्जर द्वारा किया गया। प्रतियोगिता में प्रथम पुरस्कार इक्कीस हजार रुपये और द्वितीय पुरस्कार ग्यारह हजार रुपये रखा गया है। महाविद्यालय में विश्व एड्स दिवस पर कार्यक्रम आयोजित। छबड़ा स्थानीय श्री अमरचंद राजकुमारी बर्डिया जैन विश्व भारती स्नातकोत्तर महाविद्यालय में संचालित रेड रिबन क्लब और राष्ट्रीय सेवा योजना की इकाई के तत्वाधान में विश्व एड्स दिवस मनाया गया। अटरू मुस्लिम छात्र संगठन की कार्यकारिणी घोषित। शिक्षा की जागरूकता को लेकर हुई बैठक। अटरू नगर मीडिया प्रभारी नईम पठान ने जानकारी देते हुए बताया कि मुस्लिम छात्र संगठन की बैठक नगर अध्यक्ष सलामतुल्ला शेख की अध्यक्षता में शेख आवास पर हुई, जिसमें छात्रों के हितों के लिए कई अहम मुद्दों पर बातचीत हुई। नगर अध्यक्ष शेख ने बैठक को संबोधित करते हुए कहा कि कोई भी कौम बिना तालीम के तरक्की नहीं कर सकती, इसलिए हम हमारे बच्चों के साथ समाज के हर बच्चे को शिक्षा के साथ जोड़ने में भागीदारी निभाए। अजमेर के किशनगढ़ में हुआ सड़क हादसा। रोडवेज बस और ट्रक में जबरदस्त भिड़ंत। आगे चल रहे ट्रक ने लगाए इमरजेंसी ब्रेक। इसी दौरान पीछे से आ रही रोडवेज बस भिड़ी ट्रक से। ट्रक के सामने गोवंश आने से हुई दुर्घटना। हाईवे पर गोवंश के आवारा घूमने की वजह से हो रही है दुर्घटनाएं। किशनगढ़ के बांदरसिंदरी गांव के नजदीक हुआ हादसा। पंद्रह लोगों के घायल होने की सूचना। हाईवे पर रहता है आवारा पशुओं का जमावड़ा। राजस्थान मुस्लिम फोरम ने की पैरा टीचर्स को नियमित करने की मांग। जयपुर राजस्थान मुस्लिम फोरम का एक डेलीगेशन मदरसा पैरा टीचर्स को समर्थन देने के लिए मंगलवार को जयपुर में धरना स्थल शहीद स्मारक पहुंचा। डेलीगेशन ने शमशेर खान, आजम खान व धरने पर बैठे पैरा टीचर्स से मुलाकात की और फोरम की ओर से पूर्ण समर्थन देने की बात कही। साथ ही राज्य सरकार से भी।